अगर आपको भी लागर गांप पसंद है तो कॉमेंट करके जरूर बपाए ना स्थिर्था जब तुम में बचे बन के दरिया तुम बह जाओ मेरी बादो का जब तुमें कोई असर ना हो तो साथ में आकर कह जाओ ना बात कही तुमने दिल की मैं तो दिल से कहने वाली हूँ मुझे गर्बे अपने देश पे क्योंकि मैं अस गांप के लेने वाली हूँ करे लोगों को लगता है कि गांप से सहर के लोग फोड़े बुतिमान होते हैं छब आपको जितसे मिलवाने जा रहे हैं technically आजसर आपको हम गांप की तुसर लेक करते हैं तो आपको हमारे साथ चल아 पड़ेगा इन पखडंडियों पे तो तईयार हना आप हमारे ये प्यारा गांप देखने को तो चलीए हमारे साथ ये गाओं के पक्डंडिया हमें बहुत कुछ सिखा जाती है ये हर्याली, ये उमंग, कहां देखने को मिलेगी जनाब आपको मुझे लगता है कि हम पहुच गए हैं उनके पास तो चलिए मिलते हैं मिस्टर कमलेश जी से सबसे पहले मैं बढ़ाई देना चाहूंगा नवगया और अनन्य को जो उन्होंने इस मुश्किल वरी हालात में लॉकडाउन में कोरोना काल में एक बहुत अच्छा इनिशेटिव लिया है जो एक सरानिय कदम है जिसमें लिए मैं इन दोनों बच्चियों को बहुत बहुत बढ़ाई देना चाहता हूं बास्तर में यह बहुत बहुत धन्यवाद और बढ़ाई के फात्रें हैं और बहुत मुश्किल हालात में मेरे बाबापने संगर्श करके मुझे यहां तक पहुंचाया है और आज क्योंकि दस साल मैं जॉब भी किया हूं याज आईटी प्रोफेशनल के रूप में बट मुझे हमेशा यह लगता था कि मुझे मेरा कुछ अपना होना चाहिए मेरा कुछ अपना सेल्फ बिजनिस होना चाहिए उसी दिशा में प्रयाश करते करते मैंने खौरें एक्टेंस टेंग मार्कट के ला वात्रोफ में फ्रेशनल को है अपने आपको एकस्प्लूर किया मैं समझताओं की बहुत जरूरी है जो जिस दिशा में अपनी योगता रखते हैं उस दिशा में अपना प्रयास करके वो आत्म निर्वर बने का अगर बनने की कोशिश करे तो वो दिन दूर नहीं जब हम भी एक बहुत अच्छे बिक्सित रास्त के लाइन में खड़े हो सकत हैं तो इनी शुब कामनाओं के साथ इस यूट्यूब चैनल को मैं बहुत बहुत बढ़ाई देना चाहता हूं तो कसे होगा आपको हमारा प्रोग्रम अच्छा लगा होगा और आप हमने फीडबेक देने ना भूले क्योंकि आपके बिश्प सच चुना जाएगा हमारा की हुआ तिल दन बाइबाई